हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो SARDA ENERGY & MINERALS का Q3 का रिजल्ट आ गया है, बहुत धमाकेदार प्रॉफिट दिखाया है। अभी रिसेंट में इनके जो क्वार्टर रिजल्ट आए हैं वो देख के लगता है कि एक Fast Growing कंपनी बन सकती है, ठीक है। तो इसमें कंप्लीट एनालिसिस करते हैं, बढ़िया मौका है, क्या है, सारी पॉसिबिलिटीज़ देखते हैं। उससे पहले एक disclaimer, this video is only for knowledge and education purpose. Stock market investment involves risk. तो कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिए, अपने खुद की रिसर्च कीजिए, उसके बाद कोई इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलते हैं स्टॉक की तरफ। एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरा हौसला बढ़ाइए। और जिन लोगों ने ऑलरेडी कर लिया उनको थैंक यू वेरी मच मेरा हौसला बढ़ाने के लिए। देखिए SARDA ENERGY & MINERALS LIMITED, तो एक काम क्या करती है, देखिए ये जो काम करती है वो है engage in the business of steel manufacturing facility starting from iron ore mining to the finish. Iron ore mine जो माइनिंग भी करती है और उसको फिनिश स्टील के फॉर्म में भी लाती है, wire rod, H B wire, ये सब काम करती है। और लीडिंग मैन्युफैक्चरर है ये फेरो अलॉयज की, ठीक है, और एक्सपोर्टर, ठीक है, एक्सपोर्टर भी है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए मार्केट का आप देखिए 1370 करोड़ का, ठीक है, थ्री एटी वन रुपीज़ में ट्रेड कर रहा है, 400 का हाई, 97.5 का लो, तो अपने हाई के पास ट्रेड करता हुआ। बुक वैल्यू देखिए 545, तो बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड करता हुआ, तो ये बढ़िया चीज़ है। स्टॉक पी भी देखिए 6.45, तो बहुत बढ़िया मौका है इसमें, ठीक है। और देखते हैं और क्या खास बात है। चलिए देखिए प्रमोटर होल्डिंग बहुत ज़बरदस्त है 72.5% का। एक और ख़ास बात, डिविडेंड भी प्रोवाइड करती कंपनी, ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। आर ओ सी रिटर्न ऑन करीब 8%, रिटर्न ऑन इक्विटी 7%, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए अच्छा 21.3% का। रिजर्व देखिए 1929 करोड़ का है और डेट 1540 करोड़ का है। डेट कम है रिजर्व से, ठीक है, फिलहाल के लिए, पर मुझे लगता है आगे चल के इसके रिजर्व में इंप्रूवमेंट होगा और डेट कम होंगे और ये कंपनी आगे चल के अच्छा कर सकती है। क्यों, चलिए देखते हैं आगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए किस तरह से मूवमेंट रहा है स्टॉक में, ठीक है। ये स्टॉक जो लो था वो करीब यहाँ पे देखिए करीब एक यहाँ पे 97 का इसने लो बनाया था और उसके बाद चार सौ रुपये का हाई बनाया। देखिए किस तरीके से इसमें मूवमेंट होती है, फिर कंसोलिडेट, थोड़ा कंसोलिडेट होता है, फिर मूवमेंट होती है, फिर कंसोलिडेट, फिर इसमें एक हाई बनता है, फिर डिप आता है, ठीक है, इस तरीके से। और जो ओवरऑल मूवमेंट है स्टॉक का वो इस तरीके से है, ठीक है, ओवरऑल मूवमेंट इस तरीके से, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अच्छा लग रहा है। चलिए आगे देखते हैं, मैक्स में देखते हैं। अच्छा तो मैक्स में देखिए इसका एक रेजिस्टेंस यहाँ आसपास अच्छा रेजिस्टेंस है 600 के ऊपर, पर अभी ये उससे नीचे रेट में ट्रेड कर रहा है, 381 पे ट्रेड कर रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस है, बट इसको ये क्रॉस कर सकता है शायद, क्योंकि Q3 का रिजल्ट बहुत अच्छा आया है, ठीक है। चलिए आगे चल के देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखते हैं इसका, ये देखिए इसका क्वार्टर रिजल्ट अगर आप देखेंगे तो मैं कह रहा था क्यों क्वार्टर रिजल्ट पे मुझे अच्छी लग रही चीज़ें। देखिए जो रिसेंटली इसका जो प्रॉफिट है, क्वार्टरली प्रॉफिट, ये देखिए, ये देखिए 47 करोड़, 42 करोड़, इवन नेगेटिव भी यहाँ 35 करोड़, पर यहाँ देखिए 84 करोड़ और उसके बाद 116 करोड़, ठीक है। तो इस वजह से मैं कह रहा था कि ये अभी एक अच्छी रफ्तार पकड़ रही है, कंपनी Fast Growing हो सकती है, ठीक है। चलिए अब ईयर वाइज देख लेते हैं इसका कैसा है। तो 949 करोड़ का सेल्स और 182 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, 949 से बढ़ते हुए ये हो गया करीब करीब 2000 करोड़ 2000 करोड़ के आसपास हो गया, ये 2300 करोड़ भी हुआ था और ये 1938 करोड़, ठीक है। और ये बढ़ गया आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट 182 से बढ़ के 412। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट करीब करीब अगर आप यहाँ देखेंगे तो 482 हुआ था, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट करीब करीब यहाँ पे थ्री टाइम्स या टू टाइम्स, थ्री टाइम्स और टू टाइम्स के बीच में 2.5 टाइम्स आप कह लीजिए उतना हो गया। और जो सेल्स है वो करीब ट्वाइस हो गया, ठीक है। पर देखिए जो मैं कहना चाह रहा था वो जो तेज़ी आई है वो रिसेंट के क्वार्टर्स में बहुत अच्छी आई है। रिसेंट के क्वार्टर्स में इसने अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। देखिए इंटरेस्ट पहले इस पर अच्छा खासा था, अभी भी डेट है, ठीक है, बट यहाँ देखिए यहाँ पे इंटरेस्ट कम हुआ है। और जो अदर इनकम से जो इनकम होती थी यहाँ थोड़ा नेगेटिव है, बट यहाँ देखिए 121 करोड़, 96 करोड़, 65 करोड़, तो अदर इनकम से भी इनकी इनकम अच्छी खासी हो जाती है। देखिए 40 करोड़, ठीक है। और डेट देखिए इंटरेस्ट कम हो रहा है तो लग रहा है ये कंपनी डेट अपने कम कर रही है, जो कि बहुत अच्छी बात। और जो नेट प्रॉफिट है 132 करोड़ से बढ़ते हुए हो गया है 203 करोड़, तो टू एक्स से थोड़ा कम है, बट जो तेज़ी आई है वो हाल फिलहाल में आई है, ठीक है फ्रेंड्स, तो वो ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ 13 करोड़ तक चल गया था नेट प्रॉफिट, बट उसके बाद से लगातार एक अच्छा मूवमेंट आया है, ठीक है। चलिए रिजर्व देखते हैं, रिजर्व कैसा है। रिजर्व देखिए 491 करोड़ का रिजर्व्स, और जो कि बढ़ते हुए 491 करोड़ से 1900, तो ये देखिए रिजर्व करीब फाइव फोर टाइम्स, फोर टाइम्स कह सकते हैं, रिजर्व फोर एक्स हो गया है। और जो बोरोइंग्स है वो 744 करोड़, और यहाँ पे थर्टीन सिक्स देखिए सोलह सौ सत्रह सौ करोड़ तक कर इसकी बोरोइंग, अभी 1540 करोड़, तो यहाँ पे बोरोइंग्स कम हुई है और रिजर्व लगातार बढ़ रहे हैं, ये एक अच्छी बात, ठीक है। तो मैनेजमेंट ठीक अभी ठीक डायरेक्शन में काम कर रही है। 14% का आर ओ सी तो ठीक है, ये वाला डेफिनेटली इंप्रूव करना चाहिए क्वार्टर रिजल्ट के बाद, ठीक है। चलिए प्रमोटर्स होल्डिंग देखिए बहुत अच्छी है, seventy two point five zero five five zero percent की। एफ आईज़ की भी होल्डिंग थी, लेकिन एफ आईज़ ने अपनी होल्डिंग यहाँ कम की है, डी आईज़ ने होल्डिंग यहाँ पे थोड़ी बढ़ाई है। एफ आईज़ ने होल्डिंग कम भी, डी आईज़ ने होल्डिंग बढ़ाई। पब्लिक के पास देखते हैं कितना स्टॉक शेयर है, तो देखिए जो एक कंपनी के पास 1.2% का है, तो पब्लिक के पास करीब करीब 25% का शेयर है, ठीक है। तो 25% का शेयर है तो अच्छा खासा शेयर पब्लिक के पास है, तो मोमेंटम बन सकता है। देखिए रिजल्ट पे डिपेंड करता है, पर क्योंकि पब्लिक के पास बहुत ज़्यादा है तो बहुत तेज़ी से मोमेंटम नहीं आएगा, बट फिर भी जो बहुत तेज़ी से मोमेंटम नहीं आएगा और डिप भी, भी इसमें बीच बीच में आता रहेगा, अनलेस एंड अनटिल जब तक इसमें एफ आईज़ और डी आईज़ अपनी होल्डिंग नहीं बढ़ाते हैं, ठीक है। पर फिर भी अभी क्वार्टर रिजल्ट अच्छा है, तो मेरे को लगता है शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत कुछ हो सकता है। चलिए देखते हैं क्या है क्वार्टर रिजल्ट। देखिए क्वार्टर रिजल्ट ये देखिए 642 करोड़ का इनका रेवेन्यू, ठीक है, 574 और 4, तो 471 से 642, तो करीब दो सौ साठ, सॉरी दो सौ साठ नहीं, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर का इनका टोटल इनकम में जंप और एक्सपेंसेस इसका 491 करोड़ 454 करोड़ और 415 करोड़। ठीक है तो एक्सपेंसेस उतने ही रहा इवन मुझे लगता है एक्सपेंसेस में इन लोगों ने कंट्रोल किया, ये बहुत अच्छी चीज़ है। अगर ये लोग अपनी एक्सपेंसेस में कंट्रोल कर रहे हैं तो ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि जितना इनका ये बढ़ा है रेवेन्यू बढ़ा उसके हिसाब से एक्सपेंसेस उतने ज़्यादा नहीं बढ़े, ठीक है। तो ये देखिए जो टोटल है प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो कितना आ रहा है, 150 करोड़, 116 करोड़ और छप्पन करोड़ से 150 करोड़। देखिए थ्री एक्स हो गया पिछले साल के कम क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो अच्छी अच्छा खासा मूवमेंट है यहाँ पे, अच्छा खासा मूवमेंट है, अच्छा खासा जंप है एक्चुअली। और यहाँ देखिए टैक्सेस माइनस कर तो 116 करोड़, 86 करोड़, तो 43 करोड़ से 116 करोड़, तो मोर देन टू एक्स समझ लीजिए थ्री एक्स के आसपास इसका नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी हुआ है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी चीज़। और यहाँ देखिए 165 करोड़ से 242 करोड़, 165 करोड़ से 242 करोड़, तो यहाँ पे भी 70-80 करोड़ का जंप है। और या फिर आप बोल सकते हैं थर्टी फोर्टी, फोर्टी परसेंट के आसपास जंप है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि स्टॉक बहुत अच्छा, मतलब इसका जो प्रॉफिट है वो ईयर वाइज कंपेयर करें और नाइन मंथ एंड कंपेयर करें तो इस, इसका प्रॉफिट में बहुत अच्छा जंप है, ठीक है। तो ये एक ग्रोइंग कंपनी, अच्छी तरीके से growing company, fast growing company type आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं और क्या इसमें पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है। तो कंपनी क्या काम करती है मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा इसकी वेबसाइट पे चल के थोड़ा सी नज़र मार लेते हैं क्या करती है। देखिए इसके प्रोडक्ट्स आप यहाँ पे देखेंगे तो इसके प्रोडक्ट्स देखिए, sponge iron, billets, ferroalloys, ecobricks ये सब बनाती है और लीडिंग मैन्युफैक्चरर है ये, ठीक है। और लीडिंग मैन्युफैक्चरर है ये, यहाँ पे देखिए फेरोअलॉयज के लिए, ठीक है। और two lakh forty thousand metric ton per annum और ये three lakh sixty thousand metric ton per annum crude steel making में है, ठीक है। हाँ, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था SARDA ENERGY & MINERALS LIMITED। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video, thank you so much.